केन दिग्रेट विल्यमसन जी हाँ आज केन विल्यमसन आपको वापस से फील्ड में दिखेंगे बंगॉल टाइगर्स के सामने मतलब बांगलादेश के सामने साकीब उलहसन एक तरफ रहेंगे दुरी दरफ केन विल्यमसन बहुत टाइम के बाद वापसी कर रहे हैं आईपिल बिलकुल आएंगे केन, ये कल ही अनफर्म हो गया था, कैसार रिपोर्ट्स में ये आया था कि केन विलियमसन, और मैंने पिछले मैच में ही बोल दिया था कि केन विलियमसन अगला मैच खेलने वाले हैं, क्योंकि वाम-प के दोनों मैचे खेले थे, और जो रिदम चाहिए, व किस ट्रीम के पास स्ट्रेंथ क्या है? तो फारुब पहले बात करते हैं बांगलादेश की कुछ खास चेंज़िध देखरेए हैं, और स्ट्रेंथ में मुझे दिख रहा है सबसे बड़ा वह जिए, लिटन-दास जो नहीं चल रहे थे, वह 76 रणकी जो पारिया है, उनकी यहां से ऐसा लग रहा है कि वो टच उनको मिल गया है जिसकी जरूरत थी जो तमीम अखबाल कि जाने की वद्वाद हो मिस वर्द गयार ओपन नहीं हो पा रहा है अच्छे से स्कोर नहीं हो पा रहा है लेकिन लिटन दास जो फॉर्म में आये मुझे लगता है कि यहां से बां को देखेंगे मेंधी हसन को देखेंगे तो इस तरह से एक स्ट्रॉंग स्पिन डिपार्टमेंट है जिसे लीड खुद शाकिब करते हैं तो चेनने के मैदान में अगर दूसरे तरफ की बात करें तो उधर भी हैं स्पिनर से उधर आपको रचिन रविंद्रा है इश सोधी है और आपको हो सकता है जैसे शर्दूल ठाकूर हमारे लिए काम करते हैं कि कभी ब्या करें गोल्डे नाम वाला जो काम करते हैं इंग्लेंड के बाद लिविंग्स्टन है यहां पर फिलिप्स हैं तो यह कुछ गेंबाद ऐसे हैं जो आपको मतलब मिडल ओवर्स में आप आपको निकाल करके दे देते हैं कितनी भी बड़ी पार्टनर्शिप क्यों ना हमने देखा है कि ऐसे ओवर्स में मिडल ओवर्स में आकर के यहां पर कारगर साबित होते हैं दूसरे न्यूजिलेंड की ताकत है उसके उपनर उसका टॉप ओडर क्या टॉप ओडर रहा है तो यह जो आपको रचिन रवीदा का ने स्कोर कर रहा है उनने बता दिया कि यह वहां पर हां मेरे अंदर जो नाम है उसको मैं पूरी तरह से डिस्प्ले करता हूं तो अब जो कप्तान साहब आने वाले हैं क्या वह अपनी जगा बर खरार केंज वह हम आप सारी बात रख याज़ा human being में देखेंगे तो केन बहुत generous है बिलकुल तो ऐसा हो सकता है कि केन बोले कि नहीं वह अच्छा पॉम कर रहा है और वो जगह पर खेल रहा है लगातार तो उसको वही रहने तो मैं प्लेस नीचे आ सकता है ऐसा हो सकता है बिलकुल बिलकुल कह सकते हैं तो यह तो रही अताकत वीकनस न्यूजिलेंड के बाद करूं तो कुछ खास नजर आई नहीं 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 इंगलादेश के खिलाएं क्योंकि दो मैच हुए है दोनों मैच में मैच बहुत अच्छा हुआ है पूरी टीम ने बहुत अच्छा कहला है लेकिन ट्रेंड बोल कहीं अप पेसर को बहुत जादा हेल्प मिलने वाली है लेकिन ट्रेंड बोल चाहेंगे कि बांगलादेश के ओपनर्स को शुरू में अट लीस्ट थोड़ा परेशान करके एकाद विकेट निकालें ताकि अपनी रिदम वापस पासकें बिल्कुल ये तो थी न्यूजिलेंड के दिक मुझे ऐसा लगता है कही न कहीं कि जो मुस्तफीजूर रह्मान है सबसदर्द एक्सपीरियंस है इंडिया में खेलने का उनको और पेस बॉलर्स में शरिफ अल इसलाम आपको विकेट लेके दे रहे हैं तसकीन अहमद आपको विकेट लेके दे रहे हैं बट वो डिलेवर नहीं हो रही है और उसके लिए जो बांगलादेश है वो लागतार प्रेपरेशन कर रहा होगा लेकिन निराशा जरूर होगी अपने मेडिल ओडर से बांगलादेश खुश है क्योंकि वो परफॉर्म करकर उनको दे रहा है साकिप भाला के पिछले आश पर न मैचे में 14 विकेट उनके नाम है तो कही ना कहीं मतलब ये खलती है कमिया मानलो अगर जस्परिद बुम्रा विकेट नहीं लेंगे तो इंडिया के बाकी वालर्स में मतलब थोड़ा से मेंटली टॉर्चर रहता है अफसाने बाले कि इस तरह से सिराज को 2 मैच विकेट नही पिछले मैच में 16 रंखा लिए 9 वर में बढ़ता ऑस्टेलिया खिलाफ जब डेब्यू हुआ था और आप पढ़ें तो मतलब आपको कहीं नहीं लगता कि यार आपका प्रीमियम बॉलर है जिसे ऑस्टेलिया देखिए बहुत परिशान ऑस्टेलिया चाप नहीं कर रही है क उपने सेम तरषी तो मुझे अब यू आप झूट है कि आप अभी और इन्हें को मौक्य दोगे तो मुझा नहीं लगता है कि आप उपर में से तैंजीत को या पर लिटन को बल्कुल भी हम वी हटाने का सोचोगे नजमल रशैन शान तो है जाना है कि ईक बार हो शकता है कि उपर आजाएं, लेकिन इससे नीचे आएंगे, और मुझे ये नीचे आएंगे और में इस पार जाएंगे साखिब का जो कारेक्टर हमें पता है मैंजलात कमांड रोपर आकर कि रन करें तो यह हो सकता है मेदेसन मेराज उपर आ जाएंगे साखिब बहीं बढ़ाएंगे फिर पांच पर नज्मलशन शान्तो टीक है यह हो सकता है फिर मुष्रीवर्विकृर रहीम आएंगे फिर उसके बार तो हरीदौए मेहन्दी अशन में बार रोलदा करने वाले हैं और मुझे ऐसा लग रहा है कि यह कही न कही नीजिजिलांड को परेशान करेंगे अब तक जो नीजिलांड याई है मुझे लगता है कि आज के मैच में न्यूजिलांड थोड़ा फसने वाली है न्यूजिलांड की बात करें तो बिल्कुल सौर्टेड 11 इनके पास है एक्सेप्ट विल्यमसन के एंट्री के अलाबा जिया ओपन में कोई शुनी है कोई शुनी है कोई शुनी है कॉन्वय यंग तीसरे नंबर पर विल्यमसन रहेंगे मुझे लगता है कि तीसरे पर विल्यमसन रहेंगे और रविंद्रा जो है वो चार पर आएंगे क्योंकि उनके पास एक यह भी होगा कि अभी नया नया और श्राट करा इंटरनेशनल करियर तो तीन पर आपने खेल लिया आप के प्लेस करने वागे जता होगे डिखाar दिन फेल्दरियुम फेल्डर ऐड ए ए ए लाप्व में पूस्कों आप करिंगे सुरे पर उसकेबर आपको आप सेंटनर सियंhus फिर Henry आगए अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं लगातार आपको अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं विकेट लेकर के दे रहे हैं तो Henry आगए यहाँ पर यही है कि क्या आप लोकी फगुशन को खिलाएंगे कि ने ट्रेंट बोल तो आपके साथ जाएंगे तो आप तीन पेसर के जाएंगे दोनों टीम की तो सिधर सिधर अगर आप 11 बनाएंगे तो कैप्टन किसे बनाएंगे? कैप्टन मैं बनाऊँगा कैप्टन को मतलब केन विलिमसन को यहार मैं पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि कहानी फसेगी मुझे लगता है बांगलाजी खिलाफ मैं और अरो मुझे सेंचरी आप अब अब बनाए है करफ गल पीजने, तर मैं पर दूअब इस जितरी है अब लगा है soalan figuring 10 इस हा़ cousins, के एचनो खेवाज ही फाड़न करना मा बांगे तो सेंचरी है कल भी मैं अम्मिद लगा रहे हैं? जी हाँ बिल्कुल लगा रहा है कल कुटिन डिकॉप ने लगा दी थी जी हाँ और कल रोब से अपको भीडेड कोली लगा दे यहाँ तो भी वह कल की बात कल करेंगे और आज की बात आज कर लेते हैं कि Kane Williamson मुझे लग रहा है अच्छा आगास करने वाले आज मुझे ऐसा लगता है Darryl Mitchell मुझे अपने असले है Darryl Mitchell की अच्छी आरही है और Vice Captain के तोर पर किसे देख रहे हैं Vice Captain के तौर पर मैं देखूँगा Saakibul Hasan को मैं भी शाकिप के साथ जाओंगा यहाँ पर क्योंके बैट और बॉल दोनों से स्पिन डेपार्टमेंट अपका अच्छा है और आप चिन्नेई में खेल रहे है तो मुझे पूरी अम्मीद है कि शाकिप आज बेटर भाउम करने आगा है वाइस कैप्टन पर हम दोनों से हम हैं बागी कैप्टन आप विलिमसन को बनाईए या फिर आप डैरल मिचल को यह आपकी चोईस है आपको क्या लगता है इसके अलावा भी प्लेइंग 11 में कुछ चेंजिस हो सकते हैं या आपका जो फेंटेसी 11 में कैप्टन किसी और को बना प्लेए हो प्लेए हुआगा है झाल भी लाए है